नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त भगवती प्रसाद पुरोहित एडवोकेट और आज समझने वाले हैं कि दावा या जवाब दावा या आवेदन या आवेदन के जवाब में संशोधन कैसे करें। तो देखिए दोस्तों, कई बार क्या होता है कि आपके द्वारा आवेदन पत्र पेश कर दिया जाता है या कोई दावा पेश कर दिया जाता है या कोई जवाब दावा पेश कर दिया जाता है या आवेदन का जवाब पेश कर दिया जाता है, लेकिन उसमें किसी प्रकार की कोई गलती रह जाती है या फिर कुछ ऐसी परिस्थितियां बनती है जिसके कारण कि आपको उसमें संशोधन करना ज़रूरी रहता है। तो ऐसी स्थिति में आप उस आवेदन पत्र में या उसके जवाब में या दावे में या जवाब दावे में किस प्रकार से संशोधन कर सकते हैं, इसके संबंध में कानून में प्रावधान दिए गए हैं। तो आज उनके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती है सरल आसान भाषा में कानून की नई नई जानकारी। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, यह कार्यवाही जो है यह सिविल न्यायालय में भी की जा सकती है और राजस्व न्यायालय में भी की जा सकती है। सिविल न्यायालय में दावा पेश होता है और दावे का जवाब दावा पेश होता है। अगर दावे में किसी प्रकार की कोई मिस्टेक हो जाती है या जवाब दावे में किसी प्रकार की कोई मिस्टेक हो जाती है तो उसको भी सुधारा जा सकता है। और राजस्व न्यायालय में जब कोई आवेदन पेश किया जाता है और उस आवेदन पत्र का किसी व्यक्ति के द्वारा जवाब पेश किया जाता है, अर्थात अनावेदक के द्वारा जवाब पेश किया जाता है, तो ऐसी स्थिति में आवेदक के द्वारा प्रस्तुत आवेदन पत्र में भी संशोधन किया जा सकता है और अनावेदक द्वारा प्रस्तुत जवाब में भी संशोधन किया जा सकता है। ठीक है, तो हम उसको ऐसे समझेंगे कि जैसे मान लेते हैं कि यह एक ज़मीन है, ठीक है, और इस ज़मीन के संबंध में यह आवेदक जो है इसने राजस्व न्यायालय के समक्ष कोई आवेदन पेश किया है और उस आवेदन पत्र का नोटिस जो है राजस्व न्यायालय के द्वारा अनावेदक को भेज दिया गया है और अनावेदक भी राजस्व न्यायालय के समक्ष उपस्थित हो चुका है। अब राजस्व न्यायालय के समक्ष उपस्थित हुआ है। इस बीच अगर इस आवेदक को, ठीक है, इस आवेदक को ऐसी जानकारी होती है कि इसने जो आवेदन राजस्व न्यायालय के समक्ष पेश किया है, राजस्व न्यायालय से मतलब तहसीलदार भी हो सकता है, एसडीओ भी हो सकता है, कलेक्टर भी हो सकता है या नायब तहसीलदार भी हो सकता है। तो आवेदक को ऐसी जानकारी होती है कि जो आवेदन पत्र उसने पेश किया है उसमें मान लेते हैं कि जैसे इस ज़मीन का सर्वे नंबर जो है, इसका खसरा नंबर जो है वह सौ था, ठीक है, लेकिन टंकण त्रुटि के कारण उस आवेदन पत्र में वह दो सौ लिखा गया है। ठीक है, क्या लिखा गया? दो सौ लिखा गया है। ठीक है, तो इस प्रकार की त्रुटि का सुधार ये आवेदक जो है यह राजस्व न्यायालय के समक्ष आवेदन पेश कर उसके माध्यम से त्रुटि का सुधार कर सकता है। अर्थात उसी प्रकरण में इस आवेदक को एक आवेदन पत्र पेश करना होगा और उस आवेदन पत्र का इस अनावेदक के द्वारा जवाब पेश किया जाएगा। अगर राजस्व न्यायालय को ऐसा लगता है कि हाँ, वास्तव में जो इस आवेदक ने प्रकरण के संलग्न दस्तावेज पेश किए उनमें इस जमीन का जो खसरा नंबर है वह सौ है, लेकिन टंकण त्रुटि के कारण आवेदन पत्र में खसरा नंबर जो है वह दो सौ लिखा गया है, इसलिए उसका सुधार किया जाना आवश्यक है ताकि इस आवेदक को और इस अनावेदक को किसी प्रकार की असुविधा प्रकरण में न हो। ठीक है, या फिर इस आवेदक ने राजस्व न्यायालय के समक्ष इस जमीन के संबंध में कोई आवेदन पत्र इस अनावेदक के विरुद्ध पेश किया, ठीक है, और आवेदन पेश करने के बाद में कुछ परिस्थितियां बदल जाती है, तो उन बदली हुई परिस्थितियों के मुताबिक ये आवेदक जो है यह उस आवेदन पत्र में संशोधन करने के लिए राजस्व न्यायालय के समक्ष आवेदन पेश कर सकता है। इसी प्रकार से अगर इस अनावेदक ने इस आवेदक के द्वारा प्रस्तुत आवेदन पत्र का जवाब राजस्व न्यायालय के समक्ष पेश कर दिया है और उस जवाब में अगर किसी प्रकार की कोई त्रुटि रह जाती है जो कि ऐसी परिलक्षित होती है कि हाँ वास्तव में यह त्रुटि है, तो उसका सुधार करने के लिए या संशोधन करवाने के लिए अनावेदक जो है यह भी राजस्व न्यायालय के समक्ष आवेदन पेश कर सकता है और अपने जवाब में उसका सुधार कर सकता है। उसके लिए उस आवेदन पत्र की कॉपी इस आवेदक को भी दी जाएगी और इससे भी जवाब लिया जाएगा। अगर राजस्व न्यायालय इस निष्कर्ष पर पहुंचती है कि हाँ वास्तव में इस अनावेदक के जवाब में किसी प्रकार की कोई त्रुटि हो गई है या जो संशोधन यह करना चाहता है वह आवश्यक है, तो ऐसी स्थिति में राजस्व न्यायालय जो है इस अनावेदक के द्वारा राजस्व न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत आवेदन पत्र को स्वीकार कर लिया जाएगा और इस अनावेदक ने जो जवाब राजस्व न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत किया था उसमें सुधार किया जा सकता है। ठीक है, देखिए राजस्व न्यायालय जो है उसके संबंध में भू राजस्व संहिता लागू होती है, लेकिन भू राजस्व संहिता में इस प्रकार के प्रावधान नहीं दिए गए। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा तिरयालीस को पढ़ना होगा, 43 को पढ़ना होगा। मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा तिरयालीस में प्रावधान दिए गए हैं कि अगर जहां पर मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता में किसी प्रकार का कोई प्रावधान नहीं है तो वहां पर सीपीसी लागू होगी। क्या होगी? वहां पर सीपीसी अर्थात सिविल प्रक्रिया संहिता लागू होगी। तो सिविल प्रक्रिया संहिता में इस प्रकार के प्रावधान दिए गए हैं कि अगर किसी व्यक्ति के अर्थात आवेदक के या अनावेदक के अभिवचनों में अर्थात जो उन्होंने न्यायालय में आवेदन और आवेदन का जवाब प्रस्तुत किया है इन दोनों लोगों ने, और इनमें से कोई भी व्यक्ति अपने आवेदन पत्र में, जैसे आवेदक अपने आवेदन पत्र में और अनावेदक जो है ये अपने जवाब में किसी प्रकार का संशोधन करना चाहते हैं, तो ऐसी स्थिति में ये दोनों जो है या इनमें से कोई भी व्यक्ति आदेश 6 नियम 17 सिविल प्रक्रिया संहिता सपठित धारा तिरयालीस के तहत राजस्व न्यायालय के समक्ष आवेदन पेश कर सकते हैं। और राजस्व न्यायालय को अगर ऐसा लगता है कि हाँ वास्तव में इनके द्वारा जो आवेदन पेश किया था, आवेदक के द्वारा जो आवेदन पेश किया था या अनावेदक के द्वारा जो जवाब पेश किया था उसमें इस प्रकार का संशोधन किया जाना न्याय हित में आवश्यक है, तो राजस्व न्यायालय के द्वारा इस प्रकार की अनुमति दी जा सकती है। ठीक है, लेकिन राजस्व न्यायालय के द्वारा जब इस प्रकार का संशोधन करने के लिए आदेश पारित किया जाता है कि हाँ आपका आवेदन पत्र स्वीकार किया जाता है और आप इतनी इतनी दिनांक तक आपके आवेदन पत्र में या आपके जवाब में संशोधन समाविष्ट कर दें, ठीक है, तो उस तारीख को इन लोगों को उस आवेदन पत्र में या उस जवाब में संशोधन करना होगा।
और अगर इस प्रकार की कोई तारीख निश्चित नहीं की जाती है तो ऐसी स्थिति में आवेदक या अनावेदक के द्वारा चाहा गया संशोधन जो है वह चौदह दिन के भीतर इनको करना होगा। ठीक है, अगर चौदह दिन के भीतर ये नहीं करते हैं तो ऐसी स्थिति में इनके द्वारा चाहा गया संशोधन फिर बाद में ये नहीं कर सकते हैं। इसी प्रकार से सिविल न्यायालय के समक्ष अगर वादी द्वारा कोई दावा पेश किया गया है या प्रतिवादी के द्वारा उस दावे का जवाब पेश किया गया है और वादी अगर चाहता है कि इसके दावे में किसी प्रकार की कोई त्रुटि रह गई है तो ऐसी स्थिति में यह वादी भी सिविल न्यायालय के समक्ष आदेश 6 नियम 17 सीपीसी के तहत आवेदन पेश कर उसमें संशोधन कर सकता है। ठीक है, इसी प्रकार से प्रतिवादी जो है इसने जो जवाब दावा पेश किया है उस जवाब दावे में किसी प्रकार की कोई त्रुटि हो जाती है या त्रुटि रह जाती है तो ऐसी स्थिति में यह प्रतिवादी है, यह भी आदेश 6 नियम 17 सीपीसी के तहत सिविल न्यायालय के समक्ष आवेदन पेश कर उसमें संशोधन कर सकता है। या फिर इस वादी ने सिविल न्यायालय के समक्ष जब वाद पेश किया था और वाद विचारण के दौरान प्रतिवादी ने मौके की स्थिति में, अर्थात अगर मौके पर किसी प्रकार की स्थिति में परिवर्तित कर दिया है तो ऐसी स्थिति में मौके की स्थिति के अनुसार ये वादी जो है अपने दावे में संशोधन समाविष्ट कर सकता है और उसके लिए भी आदेश 6 नियम 17 के तहत कार्यवाही की जाएगी। और न्यायालय द्वारा अगर वादी या प्रतिवादी जो है इनके छः सत्रह के आवेदन पत्र को स्वीकार कर लिया जाता है और आदेश में अगर किसी प्रकार की तारीख निश्चित कर दी जाती है या फिर अगर तारीख निश्चित नहीं की जाती है तो इन लोगों को आदेश दिनांक से चौदह दिन के भीतर उस दावे में या जवाब दावे में संशोधन समाविष्ट करना होगा। अगर ये चौदह दिन के भीतर संशोधन समाविष्ट नहीं करते हैं और अगर न्यायालय इनको आगामी पेशी तक अवसर प्रदान नहीं करती है तो ऐसी स्थिति में चौदह दिन के बाद इनको अपने दावे में या जवाब दावे में किसी प्रकार का संशोधन करने का अधिकार नहीं रहता है। तो मैं विश्वास रखता हूं कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अधिक से अधिक लोगों को शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।